इस प्रकार से एक एक चीज़ को आप चेक करिए, वरना फेसबुक इस प्रकार से चेक करना शुरू कर दिया है और जैसे अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा और अकाउंट डिलीट हुआ तो पेज भी चला जाएगा। दोस्तों, जब भी हमारे Facebook पेज या हमारे फेसबुक प्रोफाइल पर फेसबुक की तरफ से किसी भी प्रकार का वायलेशन, रिस्ट्रिक्शंस लगाया जाता है, चाहे अनओरिजिनल कंटेंट का, चाहे नॉट रिकमेंडेबल का इशू आ जाता है, या फिर पॉलिसी इशू आ जाता है, या फिर हमारे पेज को डीमोनेटाइज कर दिया जाता है, या किसी प्रकार का हमारे प्रोफाइल पर या पेज पर रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया जाता है फेसबुक की तरफ से, तो हमें ये लगता है कि हमारे वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, हमारे किसी वीडियो में ऐसा कुछ है जो फेसबुक के गाइडलाइंस को वायलेट कर रहा है, जिसकी वजह से फेसबुक ने हमारे पेज पर या हमारे प्रोफाइल पर इस प्रकार के प्रॉब्लम्स को लगा दिया है, इस प्रकार के इशू को लगा दिया है। और दोस्तों, अगर आपका कॉपी पेस्ट कंटेंट है तो ये सोचना आपका लाजमी होता है कि हमारे कॉपी पेस्ट कंटेंट हो तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ इशू आ सकते हैं। लेकिन अगर आपका ओरिजिनल कंटेंट है, आपका खुद का कंटेंट है, सारी चीज़ें आपका है, उसमें किसी प्रकार का कॉपी पेस्ट नहीं है, तो भी अगर आपके पेज पर इस प्रकार का प्रॉब्लम आता है तो कहीं ना कहीं हमारे मन में यही ख्याल आता है कि हमारे वीडियो में ही कोई कमी है, हमने किसी पॉलिसी को फेसबुक के, जो भी फेसबुक के पॉलिसीज है उसको वायलेट किया है, इसलिए ये प्रॉब्लम आए हैं। लेकिन दोस्तों, कभी-कभी हमारे Facebook पेज पर या हमारे प्रोफाइल पर वीडियो के अलावा कोई दूसरा फैक्ट भी होता है जिसकी वजह से हमारे पेज पर रिस्ट्रिक्शंस या वायलेशंस लग जाते हैं। क्योंकि यूट्यूब पर या फेसबुक पर जितने भी क्रिएटर्स हैं, जितने भी फेसबुक या यूट्यूब वीडियो क्रिएटर हैं जो वीडियो बनाते हैं, पेज पर अपलोड करते हैं, पैसे कमाते हैं, सभी लोगों के दिमाग में एक ही बात आता है कि हमारे वीडियो में कोई दिक्कत थी इसलिए हमारे पेज पर रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया गया है। क्योंकि आपने देखा होगा कभी-कभी कुछ ऐसा होता है, फेसबुक की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस आता है जिसमें फेसबुक ये क्लियर नहीं करता है कि आपके अकाउंट पर प्रॉब्लम किस लिए आई है, नॉट रिकमेंडेबल क्यों हुआ है, पॉलिसी इशू क्यों आया है, अनओरिजिनल कंटेंट क्यों आया है, ओरिजिनल कंटेंट होते हुए भी, या फिर हमारे पेज को डीमोनेटाइज क्यों किया गया है, restricted मोनेटाइजेशन क्यों आ रहा है, या हमारा प्रोफाइल या पेज रिस्क में क्यों दिख रहा है, पेज क्वालिटी खराब क्यों हो गया है। तो हमारे दिमाग में आता है कि हमारे वीडियो में ही कोई कमी होगा। लेकिन दोस्तों, वीडियो के अलावा एक और फैक्ट होता है जिसकी वजह से आपके पेज पर प्रॉब्लम आ सकते हैं, वो है टेक्स्ट। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा भी कैसे होता है। देखिए, हम वीडियो तो अपलोड करते हैं तो वीडियो अगर कोई वायलेट करेगा, फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट जाएगा, तो उस पर तो प्रॉब्लम आएंगे ही आएंगे। लेकिन उसके साथ ही साथ आप फेसबुक पर जो टेक्स्ट लिख के पोस्ट करते हैं ना, जैसे अगर आप कोई पोस्ट करते हैं जिसमें आप कुछ लिख के पोस्ट करते हैं टेक्स्ट मैसेज, तो वो पोस्ट आप क्या कर रहे हैं, अगर उसमें भी आपने कुछ ऐसा लिखा है जो कि फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट है, तो उस पर भी आपको रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया जाएगा। इसके साथ ही साथ अगर आपने कोई ऐसा comment किया है किसी भी पोस्ट पर, चाहे अपने पोस्ट पर या किसी दूसरे के पोस्ट पर, किसी के वीडियो पर, किसी के फोटो पर, किसी के टेक्स्ट मैसेज वाले पोस्ट पर, तो वहां पर जो आपने comment किया है, अगर वो comment फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट होगा तो भी आपके पेज या प्रोफाइल पर रिस्ट्रिक्शंस या वायलेशंस लग जाएगा। मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा इसके साथ साथ, यहाँ पे अभी मैं प्रूफ दिखाऊंगा।
और इसके अलावा आप फेसबुक पर जो मैसेंजर यूज करते हैं, मैसेंजर में अगर आप किसी को मैसेज भेजते हैं, वहाँ पर भी अगर आपने कुछ ऐसा लिख कर भेजा है जो कि फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट होगा, तो उस पर भी आपको वायलेशंस लग जाएंगे, क्योंकि ये साफ साफ लिखा हुआ है फेसबुक के कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी में। जो फेसबुक का मोनेटाइजेशन पॉलिसी है वहाँ पर ये सारी चीज़ें क्लियरली मेंशन किया है फेसबुक ने। अब मैं आपको दिखाता हूँ मेरा फेसबुक अकाउंट। चलिए हम यहाँ पर फेसबुक ओपन कर लेते हैं। अब ये मेरा फेसबुक का अकाउंट है, मैं चलता हूँ अपने प्रोफाइल में। अब यहाँ पर आप प्रोफाइल मेरा जैसे ही मैंने ओपन किया, आप नीचे देखेंगे लिखा है प्रोफाइल इज एट रिस्क। मेरा ये जो प्रोफाइल है ये रिस्क में है। अगर मैं यहाँ पे टच करूँ तो देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है प्रोफाइल इज एट रिस्क और यहाँ पर एक्शन वी हैव टेकन लिखा हुआ आ गया है और यहाँ पर कुछ वायलेशन शो कर रहा है। अकाउंट restricted नीचे लिखा हुआ आ गया है, देख सकते हैं लिखा है अकाउंट रिस्ट्रिक्शंस। अगर मैं यहाँ पर टच करूँ तो आप देखेंगे ये रिस्ट्रिक्शंस लगे हुए हैं, जैसे you can not post or message, you can not create ads, you can not create live videos. तो ये जो रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पे लगे हुए हैं आपको क्लियरली दिख रहा है। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, your account is at risk of being suspended, fix any issues and check the rule so you don't lose your lose your account on your are your connections. ठीक है, तो अब ये आया क्यों है, यहाँ पर आपको देख सकते हैं लिखा हुआ है चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लोरेशन। तो ये मैंने नहीं किया क्योंकि मेरे इस अकाउंट पर मैंने सारे फोटो वीडियो जो भी चीज़ें थी सब मैंने पहले डिलीट कर दिया। और ये जो वायलेशन लगाया मुझे आज की डेट में, आप यहाँ पर देखेंगे डेट 23 अक्टूबर 2023 का डेट यहाँ पर दिख रहा है। आज ये वायलेशन मेरे अकाउंट पर, ये रिस्ट्रिक्शंस आज लगा हुआ है। और आपको पता है कि अगर आपके प्रोफाइल पर, आपके मेन अकाउंट पर किसी प्रकार का वायलेशंस लगेगा, रिस्ट्रिक्शंस लगेगा, तो आपका पेज भी उससे इफेक्ट होता है, आपके पेज पर भी इंपैक्ट पड़ता है, आपके पेज को फेसबुक not recommendable कर देता है सबसे पहले, और वायलेशंस भी लग जाते हैं। तो इसका मतलब है यहाँ पर जो मेरा ये अकाउंट है ना, इस पर मेरे फोटो के अलावा मैंने कुछ और नहीं छोड़ा है। मैंने पहले ही सारी चीज़ों को मैंने डिलीट कर दिया है। इस अकाउंट से मैंने जितने भी वीडियो थे सब मैंने डिलीट कर दिया है। दूसरे लोगों के जो फोटो थे वो सब भी मैंने डिलीट कर दिया है पहले ही। आज से लगभग मैंने दो महीने पहले सब कुछ डिलीट कर दिया था। फिर भी आज 23 अक्टूबर को ये वायलेशंस आया है। क्यों आया है? क्योंकि मैंने कहीं कुछ ऐसा पोस्ट किया है, टेक्स्ट मैसेज किया है जो कि फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट था। हो सकता है मैंने आज से, ये मेरा फेसबुक अकाउंट काफ़ी पुराना है, तो मैंने हो सकता है चार साल, पाँच साल, दस साल पहले कुछ ऐसा पोस्ट किया था जिसमें कि मैंने कुछ, हो सकता है मैंने उसमें कुछ गाली वाली ऐसा कुछ शब्द लिखा हो, या कोई मैंने ऐसा सेंटेंस लिखा हो जो कि फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट होता हो, या फिर मैंने कुछ ऐसी मार काट वाली बात की हो, या कोई ऐसा मैंने सेंटेंस लिखा होगा, कुछ ऐसा वर्ड लिखा होगा जो कि फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट है। इसलिए आज मुझे ये रिस्ट्रिक्शन देखने को मिला हुआ है। अब ये रिस्ट्रिक्शन मुझे टेक्स्ट मैसेज मिला है, ये मैं कंफर्म हूँ क्योंकि मैंने सारे फोटो और वीडियो डिलीट कर दिए हैं। दूसरा रीजन हो सकता है मैंने किसी दूसरे के पोस्ट पर या अपने ही किसी पोस्ट पर कुछ ऐसा comment किया हो जो कि फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट और comment में गाली हो सकता है, या कुछ ऐसा मारकाट वाला बात मैंने उसमें लिखा हुआ हो। इस प्रकार के टेक्स्ट को भी फेसबुक अब डिटेक्ट कर रहा है, चेक कर रहा है। और या फिर हो सकता है मैंने मैसेंजर पर किसी को कुछ भेजा हो मैसेज लिख करके, यानी टोटल मैटर जो यहाँ पर टेक्स्ट का ही है, क्योंकि फोटो वगैरह मैंने सारे डिलीट कर दिए हैं, वीडियो मैंने सारे डिलीट कर दिए हैं।
तो यहाँ पर ये जो रिस्क आया हुआ है, अब ऐसे में हमें करना क्या चाहिए वो मैं आपको बता दूँ। देखिए, अगर आपके अकाउंट पर इस प्रकार का प्रॉब्लम आ गया है तो सबसे पहले तो आप अपने अकाउंट से जो भी दूसरे के फोटो वीडियो है वो सब आप डिलीट कर ही दीजिए। उसके अलावा आपको टेक्स्ट को डिलीट करना पड़ेगा। आपको सबसे पहले अपने प्रोफाइल में आना है। प्रोफाइल में आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे मिलेगा एक ऑप्शन मैनेज पोस्ट का, देख सकते हैं आप लिखा है मैनेज पोस्ट, यहाँ पे आप टच करिए। मैनेज पोस्ट पे टच करने के बाद यहाँ फिल्टर का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे आपको टच करना है। फिल्टर पर टच करने के बाद पोस्टेड बाई एक ऑप्शन दिखेगा, पोस्टेड बाई, यहाँ पर टच करके आपको यू पे क्लिक कर देना है। यू पर क्लिक करने के बाद आपको डन करना है। अब जैसे ही आप डन करेंगे तो यहाँ पर वो चीज़ें दिखाई देंगी जो आपने पोस्ट करी होंगी, जो आपने खुद पोस्ट करी होंगी फेसबुक पर आज से दो साल, चार साल, दस साल, पंद्रह साल, जितना भी पुराना आपका फेसबुक अकाउंट है उतना पुराना सब पोस्ट आपको यहाँ पर दिखेगा। ठीक है, ये देखिए, ये सारी चीज़ें मैंने टेक्स्ट में की हुई हैं। इतना सारा टेक्स्ट मैंने फोटो वीडियो सब डिलीट कर दिया है सिवाय मेरे फोटो के। मेरा खुद का फोटो है, बाकी किसी का फोटो किसी का वीडियो नहीं है। तो यहाँ पर टेक्स्ट ही बचा हुआ है। आप जैसे देखते हैं यहाँ पर मैंने लिखा है देशभक्ति के नाम पर कोर्ट की अवमानना करना अपराध है। ठीक है, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से मैंने बहुत सारे पोस्ट किए हुए हैं टेक्स्ट मैसेज के रूप में। तो इसमें से कोई एक पोस्ट ऐसा हो सकता है जो फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट था। अब एक हो सकता है, अभी फेसबुक ने एक को पकड़ा है, हो सकता है और को पकड़े तो फिर से रिस्ट्रिक्शन देगा, ऐसे बार बार आएगा तो मेरे अकाउंट को फेसबुक परमानेंटली डिलीट कर देगा। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर आने के बाद इस प्रकार से हम टेक्स्ट को टच करेंगे। जैसे यहाँ पर टच करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, इस प्रकार से वन बाई वन करके हम सेलेक्ट करेंगे एक एक पोस्ट को, इस प्रकार से हम सेलेक्ट करते जाएंगे और एक साथ 50 पोस्ट को ऊपर आप देखते हैं मैंने सात को सेलेक्ट किया हुआ है। तो इस प्रकार से हम 50 पोस्ट को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ डिलीट का जो बटन दिख रहा है इस पर हम टच करेंगे, डिलीट पोस्ट पर टच करेंगे और डिलीट पोस्ट कर देंगे। इस प्रकार से हम सारे पोस्ट को, जो भी पोस्ट हमें सस्पिशियस लगेगा, जिस पर हमें लगता है कि हमने कुछ ऐसा हो सकता है कि लिखा हो जो फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट हो, तो ऐसे सभी पोस्ट को हमें यहाँ से इस प्रकार से डिलीट करना है। पचास पचास पोस्ट करके हम डिलीट करेंगे तो धीरे धीरे करके अगर आपने बहुत सारे पोस्ट किए हैं दो चार साल पहले, पाँच साल, दस साल पहले, तो सारे पोस्ट को आप इस प्रकार से डिलीट कर सकते हैं। पहला आप पोस्ट इस प्रकार से डिलीट करेंगे। अब comment हम कहाँ से डिलीट करेंगे, तो comment डिलीट करने के लिए आपको बैक आना है। comment को आपको चेक करना है कि आपने कहाँ क्या comment किया है। तो फिर से आपको ऊपर जो राइट साइड आपका प्रोफाइल फोटो दिखता है यहाँ पे टच करना है। यहाँ पे टच करने के बाद सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, सेटिंग्स पे हम टच करेंगे। अब जैसे हम सेटिंग्स पे टच करेंगे हमें नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने का एक ऑप्शन दिखेगा एक्टिविटी लॉग का, देखते हैं यहाँ पर लिखा है एक्टिविटी लॉग। सिंपली हमें यहाँ पे एक्टिविटी लॉग पे टच करना है। ये रहा एक्टिविटी लॉग का ऑप्शन, हम यहाँ एक्टिविटी लॉग पे टच करेंगे। अब यहाँ पर एक्टिविटी लॉग पर टच करने के बाद आप देखेंगे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, ट्रेस का, आर्काइव का और भी। तो यहाँ पर हमें सिंपली क्या करना है, योर एक्टिविटी अक्रॉस फेसबुक, जो ऊपर दिख रहा है option your activity across Facebook पे हमें यहाँ पर जो टच करना है। अब यहाँ पे हम टच करेंगे तो देखते हैं लिखा है comment एंड रिएक्शंस, हमें यहाँ पे मैनेज comment एंड रिएक्शन का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे टच करना है। अब यहाँ पर जैसे हम टच करेंगे हमारे सामने वो चीज़ें दिखेंगी जो हमने comment किया है, चाहे अपने पोस्ट पर, चाहे दूसरे के पोस्ट पर, किसी के वीडियो पर, किसी के फोटो पर, किसी के पोस्ट पर, जो भी हमने अब तक comment किया है वो सारा comment हमें यहाँ पर एक एक करके देखने को मिल जाएगा। देखते हैं यहाँ पर ये सारे कमेंट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर भी आप चाहे तो इसे फिल्टर कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पर फिल्टर का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर टच करेंगे।
फिल्टर पर टच करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर डेट का और कैटेगरी का। तो कैटेगरी पे आप टच करके इसकी कैटेगरी चेंज कर सकते हैं कि आपको क्या चाहिए, comment चाहिए या लाइक रिएक्शन। तो हम यहाँ पे comment पे टच कर देंगे ताकि हमें सिर्फ comment ही देखने को मिले, हम comment को डिलीट करना चाहते हैं। इस प्रकार से हमें सारे comment दिख जाएंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे ऑल का ऑप्शन दिख रहा है, हमें ऑल पे टच करेंगे। तो यहाँ हम जैसे ही ऑल पे टच करेंगे, जैसे यहाँ पे ऑल लिखा है, हम ऑल पे टच करेंगे तो ये जो comment आपको यहाँ पर दिख रहे हैं चालीस, आप देख सकते हैं चालीस comment सेलेक्ट हो चुके हैं। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ नीचे में रिमूव का ऑप्शन मिलेगा, हम सिंपली यहाँ रिमूव पे टच करेंगे, फिर से रिमूव पे टच करेंगे तो जितने comment अभी सेलेक्टेड थे वो सारे comment रिमूव हो जाएंगे। उससे पहले हमें यहाँ पे पासवर्ड टाइप करना पड़ेगा, क्योंकि हम बल्क एक्शन में यहाँ पर कर रहे हैं तो हम यहाँ पे पासवर्ड टाइप कर लेंगे। चलिए हम पासवर्ड बाद में टाइप करेंगे। पासवर्ड टाइप करने के बाद जैसे हम सबमिट करेंगे दोस्तों ना, तो ये सारे comment भी डिलीट हो जाएंगे। इस प्रकार से आपको चेक करना है कि आपने कौन सा comment कहाँ पे किया हुआ है, कौन सा पोस्ट आपने ऐसा किया है जो फेसबुक के गाइडलाइंस के अगेंस्ट हो सकता है, आपको खुद से चेक करना है। अगर आप अपने पेज को बचाना चाहते हैं तो जल्दी से ये सारी चीज़ें चेक करिए और अपने सारे कमेंट्स को डिलीट करिए। जो भी आपने किसी दूसरे के पोस्ट पर, किसी दूसरे के प्रोफाइल पर, किसी दूसरे के वीडियो पर आपने comment किया है, उन सब कमेंट्स को आप डिलीट करिए, उन सब पोस्ट को आप डिलीट करिए। इस प्रकार से एक एक चीज़ को आप चेक करिए, जहां पर भी आपको डाउट हो सबको डिलीट करिए। या फिर अगर आपके काम का कोई भी comment या पोस्ट नहीं लगता है तो आप सारे comment को इस प्रकार से सेलेक्ट करके चालीस चालीस करके पचास पचास करके डिलीट कर दीजिए, वरना फेसबुक इस प्रकार से चेक करना शुरू कर दिया है और जैसे जैसे चेक करेगा, अभी मेरा एक पोस्ट उसको मिला है, हो सकता है कल की डेट में कोई और मेरा पोस्ट ऐसा मिल जाए जिस पर वायलेशंस लग जाए, फिर तीसरे दिन चौथे दिन ऐसे बार बार आएगा तो मेरा अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा और अकाउंट डिलीट हुआ तो पेज भी चला जाएगा। इससे पहले कि देर हो जाए, आप लोग भी ये प्रोसेस पूरा चेक कर लीजिए और अपने सारे पोस्ट और comment को एक बार चेक करके डिलीट कर दीजिए। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में जो भी मैंने आपको बताया है जरूर आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट करना मत भूलिएगा। फेसबुक पर देखना तो फॉलो जरूर करें।